नमस्कार मित्रों, किसी व्यक्ति के जीवन के बारे में हमें जानना है तो हमें जो है जन्म कुंडली निकलवाना पड़ता है और इस व्यक्ति का कैसा स्वभाव है इसके बारे में अगर हमें जानना है तो हम नाम के पहले अक्षर के आधार पर भी बहुत कुछ पता लगा सकते हैं कि ये व्यक्ति कैसा है, इसका स्वभाव कैसा होता है, वो नाम के पहले अक्षर के आधार पर भी पता लगाया जा सकता है। लेकिन मित्रों, जो हमारा बिल्कुल सटीक जानकारी देता है वो देता है ज्योतिष शास्त्र। ज्योतिष शास्त्र के जरिए अगर किसी व्यक्ति का जन्म कुंडली निकाला जाता है तो इसके जरिए हम बिल्कुल सटीक जान सकते हैं कि इसके आने वाले समय में कहां पर इसे लाभ मिलेगा, इसकी नौकरी लगेगी या फिर नहीं, इसके करियर में कब परिवर्तन होगा और किन क्षेत्रों में लाभ होगा, ये जन्म कुंडली के आधार पर हम पता लगा सकते हैं। लेकिन मित्रों, अगर किसी व्यक्ति का स्वभाव के बारे में हम जानना चाहते हैं तो ज्योतिष शास्त्र व्यक्ति के नाम के पहले अक्षर के आधार पर बता सकता है। अगर आपका नाम जो है एम से है, एन से है, एस से है, तो नाम का पहला अक्षर भी आपके जीवन के बारे में बहुत कुछ बता कर जाता है। तो मित्रों, आज की वीडियो में हम वास्तुशास्त्र के जरिए आपके शरीर में होने वाले बदलाव के जरिए हम यह पता लगा सकते हैं कि आपके पास कितना धन है, आपके पास कितना पैसा है और आप लोगों को कब लाभ मिलेगा, किन क्षेत्रों में आप लोगों को लाभ मिलेगा। ये मित्रों होता है आपके शरीर की बनावट को देखकर, आपके शरीर में कुछ बदलाव को देखकर ये पता लगाया जाता है वास्तुशास्त्र के जरिए। वास्तुशास्त्र ये कहता है किसी मानव इंसान के जो है शरीर में बदलाव को देखकर, उसके शरीर पर इफेक्ट देखकर यह पता लगा सकते हैं कि इस व्यक्ति के पास कितना पैसा है और आगे चलकर ये व्यक्ति कैसा बनेगा, धनवान बनेगा या फिर गरीब बनेगा। तो मित्रों, आज की वीडियो वास्तुशास्त्र के ज्योतिष ज्ञान के ऊपर आधारित है। वास्तुशास्त्र का ज्ञान आपके शरीर के बदलाव के बारे में बताता है। अगर आपके शरीर पर कोई इफेक्ट है और आपके शरीर पर कहीं पर तिल है तो ये जानकारी आपका वास्तुशास्त्र देता है कि आपका स्वभाव कैसा हो सकता है और आप लोगों को धन कितना मिल सकता है, रुपए पैसों की दिक्कत होगी या फिर नहीं, ये सारी जानकारी वास्तुशास्त्र देता है आपके शरीर के इफेक्ट को देखकर, आपके शरीर में हुए बदलाव को देखकर। हम यह पता लगा सकते हैं कि इस व्यक्ति के पास कितना धन है, कितना पैसा आगे चलकर इसे मिल सकता है। तो मित्रों, आज की वीडियो आपके पैरों पर आधारित है। आज हम पैर को देखकर यह बताएंगे कि आप लोग कितने धनवान हो सकते हैं आगे चलकर और आपके पास कितना धन है, क्योंकि ये वास्तुशास्त्र पर आधारित है। वास्तुशास्त्र ये बताता है आपके शरीर की बनावट देखकर, आपके स्वभाव को देखकर ये बता देगा कि आपके पास कितना धन है, कितना पैसा है और आगे चलकर आप लोगों को कितने रुपए पैसे मिल सकते हैं। तो सबसे पहली बार हम आपको आपके पैर पर ले चलते हैं। तो सबसे पहले आप सभी लोग अपने पैर को ध्यान से देखिएगा, किसी पुरुष के पैर में तर्जनी उंगली अंगूठे से अगर बड़ी दिखाई देती है, आप अपने पैर को देखिए, अगर आपके पैर की अंगुली जो है अंगूठे से, यानी कि आपकी जो तर्जनी उंगली है वो अंगूठे से बड़ी दिखाई दे रही, तो आप जो है एक करोड़पति व्यक्ति हैं। आपको आने वाले समय में बहुत कुछ मिल सकता है, रुपए पैसों की दिक्कत खत्म हो सकती है, धन अचानक प्राप्त हो सकती है अगर आपके पैर में जो है अंगूठे से बड़ी जो है तर्जनी उंगली आपकी है। दूसरी बात, अगर किसी पुरुष के पैर जो है कोमल मसल्स के हैं, यानी कि भरे हुए रक्तवर्ण के हैं और लाल रंग के थोड़ा सा दिखते हैं, और जिनके पैर में पसीना रहता है, पसीना थोड़ा थोड़ा रहता है, वह सभी व्यक्ति जो है सुख सुविधाओं को प्राप्त करते हैं और सुख उनको ज़्यादा मिलता है और कठिनाइयां बहुत ही कम मिलती हैं। ये व्यक्ति ऐसे होते हैं कि इनके जीवन में कभी संकट नहीं आता है, इनको जो काम मिलता है वो बहुत ही अच्छा मिलता है और इनके करियर में दिक्कतें नहीं आती। तीसरी बात, अगर पुरुष के पैरों में जो अंगूठा है वो बहुत ज़्यादा मोटा दिखाई देता है तो उनका भाग्य उनका साथ नहीं देता है। अगर आपके अंगूठा का पैर सबसे मोटा है और मोटा दिख रहा तो आपको थोड़ा सा भाग्य में थोड़ा आप लोगों को कम भाग्य मिलेगा, आपका भाग्य कम हो जाता है, क्योंकि अंगूठा आपका थोड़ा मोटा होगा तो आपको थोड़े से दिक्कतें मिल सकती हैं। चौथी बात, अगर किसी पुरुष के पैर सफेद और नाखून जो है टूटे होते हैं या फिर अंगुलियां की बनावट जो है असामान्य होती है, अच्छी नहीं होती है, तो ऐसे लोग परेशानियों को बहुत ही झेलते हैं और इनके जीवन में थोड़ा सा संकट भी बढ़ जाते हैं। और मित्रों, जिन पुरुषों के पैर में रोम नहीं होते हैं, यानी कि बाल नहीं होते हैं, उनके जीवन में अच्छे खासे लाभ भी नहीं प्राप्त होते हैं और ऐसे व्यक्तियों को थोड़ा सा संकट भी मिल सकता है और ये व्यक्ति थोड़ा संकटों के चक्कर में इनके जीवन पर कुछ बड़े इफेक्ट और बदलाव नहीं हो पाते हैं और इनको बड़ी-बड़ी परेशानियों को भी झेलनी पड़ती है। ऐसे में मित्रों, आप लोगों को भगवान शिव की पूजा और बजरंग बली की पूजा अवश्य करना चाहिए। तो मित्रों, एक बार कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय बजरंग बली अवश्य लिखे। तो मित्रों, आज की वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक मित्रों, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप लोगों को तहे दिल से धन्यवाद।